दोस्तों आज अगेन मार्केट में कोई बहुत बड़ा मूवमेंट देखने को नहीं मिला, whole day market range bound था। ओके, तो क्या आज के दिन ऑप्शन बायर को ट्रेड करना चाहिए था या अवॉइड करना था? इसके अलावा क्या next week market direction clear करेगा, मींस कि ऊपर जाएगा या नीचे, क्या ये क्लियरिटी मिल जाएगा या नहीं? तो आज के इस वीडियो में काफी डिटेल में बात करेंगे निफ्टी बैंक निफ्टी के बारे में और कुछ स्टॉक जिसमें अच्छा मूवमेंट देखने को मिल सकता है। तो आप लोग वीडियो में बने रहिएगा और चैनल पर न्यू है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। दोस्तों यहाँ सबसे पहले बात करना चाहूंगा निफ्टी के बारे में। ये देख सकते हैं निफ्टी का डेली टाइम फ्रेम का चार्ट है। ओके, और इसको देख के क्या लग रहा है कि मार्केट ने आज कोई बहुत बड़ा मूवमेंट नहीं दिखाया, ठीक है। हार्डली बात करें लगभग 80-85 पॉइंट के आसपास का निफ्टी ने मूवमेंट दिखाया होल डे में। ओके, अब थोड़ा सा आपको ले चलेंगे स्मॉल टाइम फ्रेम पे और यहाँ पे दिखाएंगे कि देखिए मॉर्निंग में फास्ट ट्रेड था। ओके, फास्ट ट्रेड था। यदि आपको टेक्निकल का नॉलेज है तो आप ट्रेड करके आराम से आप ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। रीजन क्या था, तो मॉर्निंग में था ओपन हाई सेम। क्या था? ओपन हाई सेम था। ओके, तो ओपन हाई सेम पे क्या करना चाहिए? ओपन हाई पे आप इंट्राडे में शॉर्ट सेल कर सकते हैं गैप थ्योरी के अकॉर्डिंग। और गैप थ्योरी पे काफी डिटेल में मैंने वीडियो में समझाया, आप चाहे तो प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो गैप थ्योरी के अकॉर्डिंग गिरावट हुई थी, यहां से आप देख सकते हैं मॉर्निंग में। ओके, बट उसके बाद जो इंटरेस्टिंग था वो क्या था, एक लेवल हमने बताया था आज इंट्राडे के लिए इंपॉर्टेंट लेवल कौन सा था दोस्तों, वो था आपका 24,780। हमने कहा था यदि ये 24,800 या 24,780 को ब्रेक करता है, इसके नीचे सस्टेन करता है, तो मार्केट में इंट्राडे में गिरावट भी देखने को मिल सकती है। हमने आपको ये बात कहाँ पे अपडेट किया था दोस्तों, telegram channel पे। आप चाहें तो इसको चेक भी कर सकते हैं। देखिए इंट्राडे में जो भी मूवमेंट होता है ना, उसका अपडेट आपको यहाँ पे मिल जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मॉर्निंग में ही दोस्तों जैसे ही ओपन है, यहाँ देखिएगा Nifty open high same, bank Nifty open high same 916 में मैंने अपडेट कर दिया था। उसके बाद सेंसेक्स का भी हमने इंपॉर्टेंट लेवल बता दिया था, निफ्टी का भी आप देख सकते हैं 24,800 से 24,780 इंपॉर्टेंट इंट्राडे सपोर्ट है। ब्रेक होगा तो नीचे जाएगा, नहीं होगा तो यहाँ से ऊपर जा सकता है, ठीक है। तो होल्ड इस तरीके का देखिए टीसीएस में आप देख सकते हैं आज इंट्राडे में गिरावट हुई है, तो ये भी मैंने आपको अपडेट कर दिया था। इसके अलावा दोस्तों और भी है कुछ स्टॉक है, जैसे यहाँ देखिएगा निफ्टी का ही चार्ट है, ये देखिए अपडेट आपको मिल गया, एमसीएक्स का था, इसके बाद दोस्तों सेंसेक्स का आप देख सकते हैं। तो होल डे ना आपको यहाँ पे अपडेट मिलता है, तो आप चाहें तो nivesh academy official telegram channel को ज्वाइन भी कर सकते हैं, ठीक है। अब आते हैं चार्ट पे। अब यहाँ पे देखिए हमने क्या कहा था, थोड़ा सा सम, समझिए, जिनको आज स्पेशली लॉस हुआ है ना वो लोग समझिए। यहाँ पे क्या था, 24,800 से 24,780, यदि ये ब्रेक होता है तो आप यहाँ पे सेल साइड का इंट्राडे में ट्रेड बना सकते थे। डायरेक्शन यहाँ पे एक डायरेक्शन क्लियर हो जाता कि अकॉर्डिंग टू this pattern क्या था, गिरावट हो सकती है। ओके, यहाँ पे हैंगिंग मैन पैटर्न भी था, एक तो ओपन है सेम, तो ओपन है सेम के अकॉर्डिंग तो बहुत अच्छा इसने आपको दे दिया, 50 पॉइंट के आसपास का मूवमेंट दे दिया, हो गया। ओके, यदि आपको राइड करना था या फिर फ्रेश ट्रेड बनाना था तो उसके लिए क्या था, इसके नीचे आपको सेल करना था। ओके, अब यहाँ पे देखिएगा ये था 780, ठीक है। अब देखो आप 780 को ब्रेक किया, इसने ब्रेक किया। अब आपको दिखाते हैं एक चीज, 24,780 ब्रेक हुआ, बट सस्टेन करना चाहिए ना। सपोर्ट ब्रेकडाउन पे कैसे ट्रेड बनाते हैं, देखो यहाँ पे समझिए, जैसे ये डिस्टेंस हो गया और ये सपोर्ट हो गया, तो यहाँ पे एक बेयरिश कैंडल होना चाहिए। बेयरिश कैंडल यदि सपोर्ट को ब्रेक करता है और इस कैंडल का लो यदि नेक्स्ट कैंडल ब्रेक करे तो आपको सेल साइड में ट्रेड बनाना होता है। ओके, बट जो जनरल लोग जो मार्केट में ट्रेड करते हैं वो क्या करते हैं, डायरेक्टली सपोर्ट ब्रेक हुआ और सेल में ट्रेड बना लेते हैं, या रेजिस्टेंस ब्रेकआउट मतलब रेजिस्टेंस ब्रेक होता है वहां पे बाय कर लेते हैं। बट इस पे आप ट्रेड करेंगे तो आपको लॉसेस के चांसेस मैक्सिमम होंगे। आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं इसने सपोर्ट ब्रेक किया बट कंफर्मेशन नहीं दिया ना, कंफर्मेशन नहीं दिया, नहीं गिरा वहां से। आप देखो ना इस कैंडल का लो कहाँ ब्रेक हुआ, ये इसकी बात कर रहे हैं, ये वाली कैंडल कौन सी है, पेनिट्रेटिंग कैंडल है। इसका लो ब्रेक होता तो निफ्टी फर्दर नीचे आता, बट ये ब्रेक नहीं हुआ और यहां से ये बैक हो गया। तो इसने आपको ट्रेड करने का मौका ही नहीं दिया, मतलब ये कंफर्मेशन दिया ही नहीं था, आपको ट्रेड नहीं करना था। ये दोस्तों बिल्कुल क्या था, नो ट्रेडिंग जोन है, मॉर्निंग में ट्रेड हो गया, हो गया। अब आपको ट्रेड कहाँ करना था, यदि आप ऑप्शन बायर है ना तो या तो आप ऊपर ब्रेकआउट पे ट्रेड बनाते या फिर ब्रेकडाउन पे ट्रेड बनाते। यहाँ पे ट्रेड करने से क्या होता है, ओनली नुकसान, ठीक है, क्योंकि जब मार्केट कंसोलिडेट करता है तो वहां पे प्रीमियम तेजी से डिके होता है, उस कंडीशन में आपको लॉस हो सकता है। तो इसलिए जब आप ऑप्शन ट्रेडर हैं, मतलब ऑप्शन जब बाय करते हैं, कुछ भी पुट हो या कॉल हो, तो उस टाइम में ना जब डायरेक्शनल मूव हो तो ही आप, मतलब डायरेक्शन जब क्लियर हो तो ही आप ट्रेड में एंटर करो, अदरवाइज अवॉइड करना ज्यादा अच्छा है। लॉस से तो अच्छा है ना कि वहां पे हम ट्रेड ही नहीं बनाए जहां पे डायरेक्शन क्लियर है। यदि कोई स्टॉक मिला आप स्टॉक में कर लो ना, हमने आपको स्टॉक बताया था, जैसे आज एसबीआई कार्ड था उसमें क्या हुआ, अच्छा मूवमेंट हुआ, या फिर टीसीएस की बात करेंगे सपोर्ट का ब्रेकडाउन हुआ, वहां भी ट्रेड था आपका, ठीक है। तो नेसेसरी नहीं है कि हम इंडेक्स के अंदर ही ट्रेड बनाएंगे, ठीक है।
तो इसमें क्या था, क्लियर, ना ही नीचे इसने क्या किया, इसको सपोर्ट को ब्रेक किया, और ना ही दोस्तों रेजिस्टेंस, यहाँ पे देख सकते हैं रेजिस्टेंस भी ब्रेक नहीं किया, ठीक है। ये ब्रेक होता, इसका हाई ब्रेक होता तो फर्दर यहाँ से ऊपर जा सकता था। तो आज मेरे अकॉर्डिंग तो मॉर्निंग का एक ट्रेड था, उसके बाद दोस्तों नो ट्रेडिंग जो में निफ्टी था। ओके, अब बात करें next day next week market क्या कुछ कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अभी भी क्या है, ये देखिए बिल्कुल रेंज में है, 24,780 डाउन साइड में, अप साइड में 24,850 के ऊपर। ओके, बस छोटा सा रेंज है। तो यदि ऊपर ब्रेकआउट दिखाता है 24,850 के ऊपर ये जाता है बुलिश कैंडल के साथ में, तो यहाँ पे आप रेजिस्टेंस ब्रेकआउट के अकॉर्डिंग ट्रेड प्लान कर सकते हैं, या फिर ओपन लो भी सेम करता है गैप अप करके, तो वहां पे भी आप ट्रेड बाय मतलब बाय साइड में ट्रेड प्लान कर सकते हैं, ठीक है। या फिर डाउन साइड में दोस्तों ये बेरिश कैंडल फॉर्म होता है अगेन और इसका लो ब्रेक होता है, तो आप यहाँ पे शॉर्ट सेल का ट्रेड बना सकते हैं। यदि निफ्टी इस बीच में कहीं पे भी ओपन होता है तो ट्रेड अवॉइड कीजिए, बिल्कुल अवॉइड कीजिए, ठीक है। तो मेरे को लग रहा है कि नेक्स्ट वीक ये डायरेक्शन क्लियर कर देगा किसी भी साइड, अप साइड या डाउन साइड, तो जिस जिधर डायरेक्शन क्लियर होगा उस साइड में आप ट्रेड बनाइएगा, ठीक है। डायरेक्शन क्लियर नहीं हुआ, यदि रेंज में करेगा तो नहीं करना है, सिंपल सी बात है। बट लग रहा है कि डायरेक्शन क्लियर हो जाए, क्योंकि दो दिन से कंटिन्यू एक रेंज में ही ये मूवमेंट दिखा रहा है। आप देख सकते हैं कंटिन्यू क्या हुआ, दो दिन यहाँ पे देखेंगे तो इसने क्या किया है, डोजी फॉर्म किया, बहुत बड़ा मूवमेंट नहीं दिखाया है। ये जो है क्या है, ये एक रेंज है, ठीक है। तो रेंज ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन पे ही आप ट्रेड करना। अब बात करेंगे दोस्तों बैंक निफ्टी के बारे में। तो बैंक निफ्टी मॉर्निंग में क्या था, ओपन हाई सेम था। आप देखेंगे तो ओपन हाई सेम होने पे ये भी नीचे आया था, ठीक है। ओपन हाई सेम होने पे ये भी नीचे आया था, बट उसके बाद आप देख सकते हैं क्या हुआ, यहाँ पे एक हैंगिंग में पैटर्न फॉर्म हो रहा था, बट कुछ नहीं हुआ, ये ऊपर गया, ठीक है। बट ऊपर भी कंफर्मेशन नहीं दिया ना, इसमें भी दोस्तों ट्रेड नहीं था। मॉर्निंग में सिंगल एक ट्रेड था according to gap theory, open high same पे फास्ट एक क्विक ट्रेड था वहां पे, ठीक है। आफ्टर that ये रिकवर किया, बट यहाँ पे अपसाइड में रेजिस्टेंस ब्रेकआउट इसने कंफर्मेशन नहीं दिया, इसलिए बैंक निफ्टी भी आज क्या था, बिल्कुल नो ट्रेड जोन में था, ठीक है। जबरदस्ती का ट्रेड करने पे तो नुकसान ही होगा, ठीक है। अब यहाँ पे डायरेक्टली बात करेंगे नेक्स्ट डे के लिए, तो थोड़ा सा देखते हैं। यहाँ देखिए दोस्तों, यहाँ देखिए बार बार ये क्या कर रहा है, 51,000 के ऊपर जाने की कोशिश आज कर रहा था, ठीक है, बट क्या हुआ, ये सस्टेन नहीं कर पाया। तो अगेन 51,000 क्या है, इंपॉर्टेंट लेवल है अगेन दोस्तों 51,000, ठीक है। यहाँ पे यदि ये फ्लैट ओपन होता है और इसके ऊपर सस्टेन किया तो यहाँ से डायरेक्टली 51,500 अगेन सेम है कल के जैसा, क्योंकि आज तो मूवमेंट दिखाई नहीं, रेंज बाउंड था, तो अगेन यही रहेगा आपका। ये क्या करेगा, यहाँ से 51,500 फिर स्लोली दोस्तों ये प्राइस एक्शन ये फॉर्म कर सकता है, ओके। तो डायरेक्शनल अपसाइड मूव देखने को मिल सकता है।
दूसरी ओर यदि 51,000 के नीचे रहता है तो क्या होगा, नीचे रहता है या इस कैंडल का लो ब्रेक करता है, मीन्स कि आज का लो ब्रेक करता है तो थोड़ी सी गिरावट हो सकती है, क्योंकि यहाँ पे जब आप छोटे टाइम फ्रेम पे देखेंगे ना तो ये भी क्या था, एक रेंज में था यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, एक सपोर्ट का ब्रेकडाउन होगा और फिर नीचे भी आ सकता है। यहाँ देखिएगा, फिर इसको ऐसे आप ट्रेड इसमें बना सकते हैं सपोर्ट डिस्टेंस के अकॉर्डिंग। तो यदि ये सपोर्ट ब्रेक होता है तो इंट्राडे में आप अगेन इसमें भी क्या कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं। छोटा सा डाउन साइड टारगेट आपका फिफ्टी थाउजेंड सेवन हंड्रेड तक का, मीन्स कि दो सौ तीन सौ पॉइंट ये डाउन साइड आ सकता है, ठीक है। हाँ, ये ब्रेक हुआ तो फिर और नीचे आएगा, ओके। बट मैक्सिमम चांस अभी भी जो मुझे लग रहा है दोस्तों स्पेशली वो लग रहा है कि मार्केट ऊपर जाना चाहिए, ठीक है। जिस तरीके से ये आ, मतलब ऊपर में क्लोजिंग दिखाया है, मुझे लग रहा है कि मार्केट बुलिश रह सकता है, बट लगने वगने से कुछ नहीं होता है, तो दो दिन मार्केट क्लोज रहेगा, ओके। तो आपको बस लेवल पता होना चाहिए। अब हो सकता है मार्केट बहुत ज़्यादा गैप अप खुल जाए या गैप डाउन खुल जाए, तो वहाँ पे क्या होगा, आपको अपना स्ट्रेटजी चेंज करना होता है, ठीक है। हाँ, फ्लैट ओपन होगा 51,000 के ऊपर सस्टेन करेगा तो ही आपको बाई करना है डिस्टेंस ब्रेकआउट पे, नहीं बहुत ज़्यादा यदि डायरेक्टली ये ओपन हो जाए कहाँ पे 51,500 पे, तो फिर क्या करेंगे, 400-500 पॉइंट ऊपर चेंज तो नहीं करते है ना। फिर वहाँ पे यदि कूल होता है, यदि 5 मिनट पे या 15 मिनट पे कोई पैटर्न बनाता है तो फिर वहाँ पे हम सेल कर लेंगे इंट्राडे के अंदर। तो आपको ना स्ट्रेटजी वहाँ पे चेंज करना होता है, इस बात को समझिए। आपको लेवल पता होना चाहिए कि हाँ किस लेवल पे मार्केट आएगा तो हमें क्या करना है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे बात करना चाहूंगी एक स्टॉक के बारे में, इसका नाम है टाटा एलेक्सी। काफी टाइम के बाद इसने एक अच्छा मूवमेंट दिखाया है, ब्रेकआउट यहाँ पे देखने को मिला है, तो मुझे लग रहा है ये एक अच्छा मूवमेंट और भी दिखा सकता, अभी भी इसमें मूवमेंट है, ठीक है। बट नेक्स्ट वीक यदि ये क्या करे, इस कैंडल का हाई ब्रेक होता है, क्या इसका हाई दोस्तों यहाँ पे 7139 कितना है, 7139। यहाँ पे रीजन क्या है, तो ये एक डाउन ट्रेंड लाइन है, आप देख सकते हैं। तो वीकली टाइम फ्रेम पे डाउन ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हुआ है, बट ट्रेड कब करते हैं, ऑलवेज आफ्टर कंफर्मेशन। तो यदि 7139 का हाई ब्रेक होता है तो इसका क्या होगा, डाउन ट्रेंड लाइन के अकॉर्डिंग इसका जो ट्रेंड था पहले डाउन ट्रेंड में, वो क्या हो जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा अप ट्रेंड में। और यहां से ये स्लोली क्या करेगा, यहां से 7350 से 7400 तक का हाई दिखा सकता है। और ये ब्रेक हुआ तो फर्दर दोस्तों यहां से ये और भी अच्छा अपसाइड दिखाएगा, 7700 टू 7800 तक का हाई दिखा सकता है। तो वीकली टाइम फ्रेम का चार्ट है तो मैं भी थोड़ा टाइम ले, ठीक है। बट यदि 7139 का हाई ब्रेक होता है तो डायरेक्शन कंफर्म हो जाएगा अपसाइड का, तो इससे आप लोग रडार पे रख सकते हैं। दोस्तों बात करना चाहूंगी अदानी इंटरप्राइज के बारे में, तो यहाँ पे डेली टाइम फ्रेम पे आप देख सकते हैं बहुत अच्छा इसने सिमेट्रिकल ट्रायंगल फॉर्म किया है, और सिमेट्रिकल ट्रायंगल का जो ब्रेकआउट है या ब्रेकडाउन है वो किसी भी डायरेक्शन में हो सकता है। तो जिस डायरेक्शन में हो, यदि होता है मान के चलो यदि नीचे होता है, ठीक है, तो फिर आप यहाँ पे सेल साइड का ट्रेड बना सकते हैं, या फिर ऊपर होता है तो यहाँ पे आप बाय साइड में ट्रेड प्लान कर सकते हैं। हाँ, सिमेट्रिकल ट्रायंगल के अकॉर्डिंग ट्रेड कैसे बनाते हैं, एसएल हमारा क्या होता है, टारगेट क्या लेते हैं, ये सारा कुछ आपको सीखना है तो आप जाकर के डिटेल वीडियो देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। ओके, तो यहाँ पे बहुत अच्छा सिमेट्रिकल ट्रायंगल फॉर्म है, किसी भी डायरेक्शन में एक अच्छा मूवमेंट ये दिखा सकता है, तो इसे भी आप लोग राडार पे रख सकते हैं। दोस्तों यदि आपको stock market के बारे में जीरो से सीखना है तो इसके लिए आप nivesh academy को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको बिल्कुल बेसिक से लेकर के व्हाट इज stock market से लेकर के fundamental analysis, technical analysis, everything detail में सिखाया जाता है। ऑप्शन में स्टॉप लॉस टारगेट कैसे लगाते हैं, एवरीथिंग कवर किया जाता है। जो कोर्स का ड्यूरेशन है वो है three month to six month. कितना है दोस्तों? थ्री टू सिक्स मंथ का। ऐसा नहीं है कि एक दिन में आपको सीखने को मिल जाएगा, ऐसा नहीं होता, थोड़ा सा टाइम देना होता है, ठीक है। जो क्लास का मोड है वो है दोस्तों लाइव क्लास। कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है तो आप क्लास में बिल्कुल पूछ सकते हैं। इतना ही नहीं, आपको इसमें मिलता है life time live market support भी। दूसरी बात, आपको जब भी मन हो क्लास ज्वाइन कर सकते, मीन्स कि जब आपका क्लास कंप्लीट हो जाता है उसके बाद भी आपको मन है रिवीजन करने का, कुछ भी सेकेंड टाइम थर्ड टाइम भी ज्वाइन करने का, तो आप बिल्कुल ज्वाइन कर सकते हो। उसके लिए दोबारा आपसे फी नहीं लिया जाता है, मीन्स कि वन टाइम पेमेंट है और लाइफ टाइम सपोर्ट आपको मिलेगा। ओके दोस्तों, यहाँ जो भी हमने बताया है कोई भी टिप्स रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है, मुझे जैसा लगा मैंने आप लोगों को बताया। आपको ट्रेड करना होगा खुद के एनालिसिस के अकॉर्डिंग ट्रेड कीजिए। आशा करते हैं आज के वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।